प्रेम से बोल ये श्रीमत भागवत महापुरान की जय भागवत कथा में या फिर आप जब भगवान कृष्ण की और उनकी रास लीलाओं की कथाएं सुनते हैं तो उस समय आपने गोपी का गीत जरूर सुना होगा अगर आपने नहीं सुना है तो आपको आज का ये अध्याई जरूर सुना चाहिए क्योंकि गोपी का गीत बहुत ही महतुपून है गोपियों ने जब भगवान कृष्ण उनके सामने ही अंतरध्यान हो गए थे तब उनके विरह से दुखी होकर जो गीत गाया था उसी का हिंदी अनुवाद आपको भागवत कथा में आज सुनने मिलेगा गोपिया विरह वेश में गाने लगी कि है प्यारे तुम्हारे जन्म की कारण बैकुंठ आदी लोकों से भी ब्रिज की महिमा बढ़ गई है तभी तो सौंदर और मृदुलता की देवी लक्षमी जी अपना निवास इस्थान छोड़कर यहां नित निरंता निवास करने लगी है इसकी सेवा करने लगी है परंतु प्रेतम देखो तुम्हारी गोपिया जिनोंने तुम्हारे चरणों में ही अपने प्राण समर्पित कर रखे है वन वन में भटक कर तुम्हे ढूंड रही है हमारे प्रेम पून हर्दय के स्वामी हम तुम्हारी बिनामूल की दासी है तुम शरतकालीन जलाशे में सुन्दर से सुन्दर सर सिजगी करने का के सौंदरी को चुराने वाले नेत्रों से हमें घायल कर चुके हो हमारे मनूरत पूर्ण करने वाले प्राणिश्वर क्या नेत्रों से मारना वध नहीं है क्या अस्त्रों से ही हत्या करना वध होता है पुरुष्य रोमने यमुना जी के विशैले जल से होने वाले मृत्यू अजगर के रूप में खाने वाले अगासुर इंद्र की वर्षा, आंधी, बिजली, दावनल, व्रिशभासुर और ग्योमा सुरादी से और भिन-भिन अवसरों पर सभी प्रकार के भयों से तुमने बार-बार हम लोगों की रक्षा की है तुम केवल यशुदा नंदन ही नहीं हो समस्त शरीर धारियों के हिर्दय में रहने वाले उनके साक्षी हो अंतर्यामी हो सखे ब्रह्मा जी की प्रार्थना से विश्व की रक्षा करने के लिए तुम यद्वन्ष में अबतरित हुए हो अपने प्रेमियों की भिलाशा पूर्ण करने वालों में अगरगण है यद्वन्ष शिरोमने जो लोग जन्म मृत्य रूप संसार के चकर से डर कर तुम्हारे चरणों की शरण ग्रहन करते हैं उन्हें तुम्हारे करकमल अपनी छत्र छाया में लेकर अभ़े कर देते हैं हमारे प्रेतम सबकी लालसा भिलाशाओं को पूर्ण करने वाला वही करकमल जिससे तुमने लक्षमी जी का हाथ पकड़ा है हमारे सिर पर रखतो ब्रिजवासियों के दुखदूर करने वाले वीर शिरोमनी है श्याम सुन्दर तुम्हारी मंद मंद मुसकान की एक उजवल रेखा ही तुम्हारे प्रेमी जनों के सारे मान मद को चूर चूर कर देने के लिए परियाप्त है हमारे प्यारे सखा हमसे रूठो मत प्रेम करो हम तो तुम्हारी दासी है तुम्हारी चरनों पर निचावर है हम अबलाओं को अपना वह परम सुंदर सावला सावला मुख कमल दिखलाओ तुमारे चरन कमल शरनागत प्राणियों के सारी पापों को नश्च कर देते हैं वे समस्त सौंदर ये माधूरी की खान है और स्वयम लक्ष्मी जी उनकी सेवा करती रहती है आप उन्हीं चरनों से हमारे बच्छनों के पीछे पीछे चलते हो और हमारे लिए उन्हें साव के फनोबर रखने में भी आपको संकोश नहीं होता हमारा हर्दे आपकी विरह व्यथा की आग से जल रहा है आपके मिलन की इच्छा हमें सता रही है आप अपने वेही चरण हमारे वक्ष इस्थल पर रखकर हमारे हिरते की ज्वाला को शांत कर दो हे कमल नयन, आपकी वानी कितनी मधूर है उसका एक एक पद, एक एक शब्द, एक एक अक्षर मधूरातिम मधूर है बड़े बड़े विद्वान उसमें रम जाते हैं उस पर अपना सब कुछ निचावर कर देते हैं तुम्हारी उसी वानी का रसा स्वादन करके तुम्हारी आग्या कारणी दास्यां गोपियां मोहित हो रही है हे दानवीर, अब तुम अपना दिवे अमृत से भी मधूर अधर रस पिलाकर हमें जीवन दान दे दो, हमें छका दो प्रभो, तुम्हारी लीला कथा भी अमृत स्वरूप है बड़े बड़े ग्यानी महात्माओं, भक्त कव्यों ने उसका गान किया है वे सारे पापतापतों मिटाती ही है, साथी श्रवन मात्र से परम मंगल, परम कल्यान का दान भी करती है वे परम सुंदर, परम मधुर और बहुत विस्तृत भी है जो तुम्हारी उस लीला कथा का गान करते हैं, वास्तों में भूलोक में वे ही सबसे बड़े दाता है प्यारे, एक दिन वो था जब तुम्हारी प्रेम भरी हसी और चित्वन, और तुम्हारी तरह तरह की क्रिणाओं का ध्यान करके हम आनन्द में मगन हो जाया करती थी, उनका ध्यान भी परमंगल दायक है, उसके बाद तुम मिले तुमने एकांत में हिर्देस परशी ठिठोलियां की, प्रेम भरी बाते की, हमारे कप्टी मित्र अब विस सब बाते याद आकर हमारे मन को दुखी कर रही है हमारे प्यारे स्वामी, तुम्हारे चरण कमल से भी सुकोमल और सुन्दर है, जब तुम गवगों को चराने के लिए ब्रिज से निकलते हो, तब ये सोच कर, कि तुम्हारे वे युगल चरण, कंकर, तिनके और कुश काटे गड़ जाने से कष्ट पाते होंगे, हमारा मन ब के लटक रही हैं, और गववों के खुर से उड़ उड़ कर घनी धूल पड़ी हुई है, हमारे वीर प्रेतम, तुम अपना वे सौंदर हमें दिखा दिखा कर, हमारे हिर्दे में मिलन की आकांशा प्रेमुत्पन करती हो, प्रेतम, एक मात्र तुम्हीं, हमारे सारे दुखो को मिटाने वाले हो, तुम्हारे चरन कमल, शरनागत भक्तों की समस्त अभिलाशाओं को पूर्ण करने वाले हैं, स्वेम लक्ष्मी जी उनकी सेवा करती हैं, और प्रत्वी के तोवे भूशन ही है, आपत्ती के समय एक मात उनहीं का चिंतन करना उचित है, जिससे सारी आप करम, कल्यान, सरूप, चरन कमल, हमारे वक्ष इस्थल पर रखकर हिर्दय की विथा शान्त कर दो, वीर शिरुमने, तुम्हारा अधरामरित मिलन के सुख को आकांशा को बढ़ाने वाला है, वह विरह जन्य समस्त शोक, संताप को नस्ट कर देता है, ये गाने वाली बासुर प्यारे, दिन के समय जब तुम वन में विहार करने के लिए चले जाते हो, तब तुम्हें देखे बिना हमारे लिए एक एक पल युग के समान हो जाता है, और जब तुम संध्या के समय लोटते हो, तथा गुंगराली अलकों से युग्ध, तुम्हारा परम सुंदर मुख ह हम देखा करती है, उस समय पलकों का गिरना हमारे लिए भार हो जाता है, और ऐसा जान पड़ता है कि इन नेत्रों की पलकों को बनाने वाला विधाता मूर्ख है, प्यारे शाम सुंदर, हम अपने पती, पुत्र, भाई, बंधू और कुल परिवार का त्याग कर, उनकी इच एक चाल जानती है, संकेत समझती है, और तुम्हारे मधुर्गान की गती समझ कर, उसी से मोहित होकर यहां आई है, कप्टी, इस प्रकार रात के समय आई हुई युवतियों को तुम्हारे सिवा और कौन छोड़ सकता है, प्यारे, एकांत में तुम मिलन की आकांशा, प्रे जोली करके हमें छेडते थे, तुम प्रेम भरवी चितवन से हमारी ओर देकर मुस्करा देते थे, और हम देखती थी कि तुम्हारा वह विशाल वक्ष इस्थल जिस पर लक्षमी जी नित निरंतर निवास करती है, तब से अब तक निरंतर हमारी लालसा बढ़ती ही जा रही है, और हमारा मन अधिक और अधिक मुक्द होता जा रहा है, प्यारे तुम्हारी ये अभी वक्ती ब्रजवन वासियों के संपून दुख ताप को नस्ट करने वाली और विश्व का पून मंगल करने के लिए है, हमारा हिर्दे तुम्हारे प्रती ऐसी लालसा से भर रहा है, कुछ थोड़ी सी ऐसी ओश्थी दे दो, जो तुम्हारे निजजनों के हरते रोग को बिलकुल जड़ सहित नस्ट कर दे, तुम्हारे चरण तो कमल से भी कोमल है, उन्हें हम अपने कठोर वक्ष इस्थल पर डरते डरते बहुत धीरे से रखती हैं कि कहीं उन्हें चोट न अचेथ होती जा रही है श्री कृष्ण, श्यामसुंदर, रिप्राणात, हमारा जीवन तुम्हारे लिए है हम तुम्हारे लिए जी रही है और हम तुम्हारी है श्री शुगदेव जी कहते हैं परेक्षित भगवान की प्यारी गोपियां विरह के आवेश में इस प्रकार तरह तरह से गाने और दुख प्रकट करने लगी प्रलाप करने लगी अपने प्यारे श्री कृष्ण के दर्शन की लालसा से भी अपने आपको रोक नहीं सकी करुना जनक सुमधुर स्वर से फूट फूट करोने लगी ठीक उसी समय उनके बीचों बीच भगवान श्री कृष्ण प्रकट हो गए उनका मुख कमल मंद मंद मुसकान से खिला हुआ था गले में वनमाला थी पितामबर धारण किये वे थे उनका ये रूप क्या था? सब के मन को मत डालने वाले कामदेव की मन को भी मतने वाला था कोटी कोटी कामों से भी सुन्दर परम मनुहर प्राण वलब शाम सुन्दर को आया देख गोप्यों के डेत्र प्रेम और आनंद से खिल उठे वे सब की सब एक साथ ही इस प्रकार उठखड़ी हुई मानो प्राण हीन शरीर में दिवी प्राणों का संचार हो गया हो शरीर के एक एक अंग में नवी इन चेतना नई स्फूर्थी आ गई हो एक गोपी ने बड़े प्रेम और आनंद से श्री कृष्ण के कर कमल को अपने दोनों हाथों में ले लिया और फिर वे प्रेम से दीरे दीरे उन हाथों को सहलाने लगी दूसरी गोपी ने उनके चंदन चर्चित भुजदंट को अपने कंधे पर रख लिया तीसरी सुंदरी ने भगवान का चबाया हुआ पान अपने हाथों में ले लिया चौथी गोपी जिसके हिर्दे में भगवान की विरह से बड़ी जलन हो रही थी वहीं बैठ गई और उनके चरण कमलों को अपने वक्ष इस्थल पर रख लिया पाँचवी गोपी प्रणय कोप से विवल होकर भौहें चड़ाकर दातों से होट दबाकर अपने कटाक्ष बानों से बीदिती भी गुस्से से उनकी ओर ताकने लगी चठी गोपी अपने निर्दिमेश नयनों से उनके मुख कमल का मकरंद रस पान करने लगी परन्तु जैसे संत पुरुष भगवान के चरणों के दर्शन से कभी तरप्त नहीं हुआ करते वैसे ही वे उनकी मुख माधुरी का निरंतर पान करते रहने पर भी तरप्त नहीं हो सकी साथवी गोपी नेत्रों के मार्ग से भगवान को अपने हिर्दय में ही ले गई और फिर उसने आखे बंद कर ली मानो भगवान को अपने नेत्रों में ही कैद कर लिया हो अब मन ही मन भगवान का आलिंगन करने से उसका शरीर पुलकित हो गया रोम रोम खिल गया और वह सिद्ध गोपियों की तरह परमानंद में मगन हो गई परिक्षित जैसे मुमुक्षुजन परम ज्यानी संत पुरुष को प्राप्त करके संसार की पीड़ा से मुक्त हो जाते हैं वैसे ही सभी गोपियों को भगवान श्री कृष्ण के दर्शन से परमानंद और परम उल्लास प्राप्त हुआ उनके विरह के कारण गोपियों को जो दुख हुआ था उससे वे अब मुक्त हो गई थी और शान्ती के समुद्र में डूबने उत्राने लगी परिक्षित यो तो भगवान श्री कृष्ण अच्योत और एक रस हैं उनका सौंदर और माधूर निरतिशय हैं फिर भी विरह व्यथा से मुक्त हुई गोपियों के बीच में उनकी शोभा और भी भड़ गई ठीक वैसे ही जैसे परमेश्वर अपनित ज्यान बल आदिश शक्तियों से सेवित होने पर भी और अधिक शोभाइमान होने लगते हैं इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने उन व्रिज सुंतरियों को साथ लेकर यमुना जी के पुलिन में प्रवेश किया उस समय खिलेवे कुंद और मंदार के पुष्पों की सुर्भी लेकर बड़ी ही शीतल और सुगंदित मंद मंद वायू चल रही थी और उसकी महक से मतवाले होकर भौरे इधर उधर मंडरा रही थे शरत पुनिमा के चंद्रमा की चांदनी अपनी निराली ही छटा दिखला रही थी उसके कारण रात के अंधकार का तो कहीं पता ही नहीं था चारों और आनंद मंगल का ही सामरा जिछाया हुआ था वह पुलिन क्या था यमुना जी ने स्वैम अपनी लहरों के हाथों भगवान की लीला के लिए सूको मुल बालू का ही रंग मंच बना कर रख दिया हो परिक्षित श्री कृष्ण भगवान के दर्शन से गोपियों के हिर्दे में इतने आनंद और इतने रस का उल्लास हुआ कि उनके हिर्दे की सारी आधी व्याती, सारी दुख, सारी चिंता मिट गई जैसे कर्मकांड की शृतियां उसका वनन करते करते अंत में ज्यान कांड का प्रतिपादन करने लगती हैं और फिर वे समस्त मनोरतों से उपर उठ जाती हैं, धन धन्य हो जाती हैं, वैसे भी गोपियां पूर्ण काम हो गई अब उन्होंने अपने वक्ष इस्थल पर लगी वी रोली केसर से चिनित ओढ़नी को अपने परम प्यारे सोहर्थ श्रीक्रिष्न के बिराजने के लिए बिछा दिया बड़े बड़े योगिश्वर अपने योग साधन से पवित्र किये हुए हर्दे में जिन के लिए आसन की कल्पना किये रहते हैं, किन्तु फिर भी अपने हर्दे सिंगहासन पर नहीं बिठा पाते वही सर्व शक्तिमान भगवान यमुना जी की रेती में गोपियों की ओढ़नी पर बैठ गए सहस्तर सहस्तर गोपियों के बीच में उनसे पुजित होकर भगवान बड़े ही शुभाई मान होते थे परिक्षित तीनों कालों में जितना भी सौंदर प्रकाशित होता है वे सब तो भगवान के बिंदु मात्र सौंदरी का आभास भर है वे उसके एक मात्र आश्रे हैं भगवान श्रीक्रिष्ण अपने इस अलोकिक सौंदर्य के द्वारा उनके प्रेम और आकांशा को और भी उभाड रहे थे गोपियों ने अपनी मंद मंद मुस्कान, विलास पुन्चितवन और तिर्ची भौों से उनका सम्मान किया किसी ने उनके चरन कमलों को अपनी गोद में रख लिया तो किसी ने उनके कर कमलों को अब वे उनके संस्पर्ष का आनंद लेती फी कभी कभी कह उठती थी कितना सुकुमार है, कितना मधुर है इसके बाद श्री कृष्ण के चिप जाने से मन ही मन तनिक रूठ कर उनके मुझ से ही उनका दोश स्विकार कराने के लिए कहने लगी गोपिया कहने लगी, नट नागर, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो प्रेम करने वालों से ही प्रेम करते हैं और कुछ लोग प्रेम ना करने वालों से भी प्रेम करते हैं, परन्तु कोई कोई दोनों से ही प्रेम नहीं करते, प्यारे, अच्छा बताओ, इन तीनों में से तुम्हें कौन सा अच्छा लगता है सुनकर भगवान श्री कृष्ण कहने लगे जो प्रेम करने पर प्रेम करते हैं, उनका तो सारा उद्योग स्वार्थ को लेकर है, लेंदेन मात्र है, ना तो उनमें सुहार्द है और ना ही धर्म, उनका प्रेम केवल स्वार्थ के लिए है, इसके लावा उनका और कोई उदेश नहीं है सुन्दरियो जो लोग प्रेम ना करने वाले से भी प्रेम करते हैं जैसे स्वभाव से ही करुणाशील, सज्जन और मातापिता उनका हर्दे सुहार्द से, हितैशिता से भरा हुआ रहता है सच पूछो, तो उनके विवहार में निश्चल सत्य और पूर्ण धर्म भी है और कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो प्रेम करने वालों से भी प्रेम नहीं करते ना प्रेम करने वालों का तो उनके सामने कोई प्रशन ही नहीं है ऐसे लोग चार प्रकार के होते हैं एक तो वे जो अपने स्वरूप में ही मस्त रहते हैं और जिनकी द्रिष्टी में कभी द्वैत भास्ता ही नहीं, दूसरे वे जिने द्वैत तो भास्ता है परन्तु जो करत करत्य हो चुके हैं, उनका किसी से कोई प्रयोजन ही नहीं है, तीसरे वे हैं जो जानते ही नहीं कि ह हम से कौन प्रेम करता है और चौथे वे हैं जो जान बूच कर अपना हित करने वाले परोपकारी गुरुतुली लोगों से भी द्रहू करते हैं उनको सताना चाहते हैं गोप्यो मैं तो प्रेम करने वालों से भी प्रेम का वैसा विवार नहीं करता जैसा करना चाहिए मैं ऐसा केवल इसलिए करता हूँ कि उनकी चित्वरत्ती और भी मुझ में लगी रहे निरंतर लगी ही रहे जैसे निर्धन पुरुष को कभी बहुत सारा धन मिल जाए और फिर खो जाए तो इसका हिर्दय खोए हुए धन की चिंता से भर जाता है वैसे ही मैं भी मिल मिलकर चिप चिप जाता हूँ गोपियों इसमें संदे नहीं कि तुम लोगों ने मेरे लिए लोक मर्यादा, वेद मार्ग और अपने सगे संबंदियों को भी छोड़ दिया है ऐसी स्थिती में तुम्हारी मनुवरत्ती और कहीं न जाए अपने संदर्य और सुहाग की चिंता ना करने लगे मुझ में ही लगी रहे इसलिए परोग शुरूप से तुम लोगों से प्रेम करता हुआ मैं छिप गया था इसलिए तुम लोग मेरे प्रेमे दोश मत निकालो तुम सब मेरी प्यारी और मैं तुम्हारा प्यारा हूँ मेरी प्यारी गोपियो तुमने मेरे लिए घर ग्रहस्ती की उन बेडियों को तोड़ डाला है जिने बड़े बड़े योगी यती भी नहीं तोड़ पाते मुझ से तुम्हारा ये मिलन, ये आत्मिक संयोग सर्वथा निर्मल और सर्वथा निर्दोश है अगर मैं अमर शरीर से, अमर जीवन से अनन्त काल तक तुम्हारे प्रेम, सेव़ और त्याग का बदला चुकाना चाहूं तो भी नहीं चुका सकता मैं जनम जनम के लिए तुम्हारा रिणी हूँ तुम अपने सौमे सभाव से प्रेम से मुझे उरेण कर सकती हो परन्तु मैं तो तुम्हारा रिणी ही हूँ हरे कृष्णा आज की कथा समात्वी और अगले अध्याय में आप सुनेगे महारास रचाने का विस्तार पूर्वाकवर्णन बहुत ही सुन्दर अध्याय है उमीद करती हूँ आप जरूर सुनेगे और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को बिना कहे लाइक जरूर कर दिया करें